नमस्कार दोस्तों, Pro Trading Art में आपका स्वागत है। अभी हम लोग देखने वाले हैं pine script में लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। There are three logical operators in pine script, mainly three हैं यहाँ पे, not, and, और, ठीक है ना। अब इसका यूज किस तरह से होगा तो वो देखते हैं। एंड ऑपरेटर ट्रुथ टेबल आप देखो यहाँ पे, यानी दो वैल्यू को अगर हम लोग कंपेयर करेंगे ए एंड बी को, तो यहाँ पे क्या होगा, जब दोनों ट्रू होगा तो आंसर भी ट्रू आएगा, दोनों में से कोई भी एक फॉल्स होगा तो आंसर भी फॉल्स आएगा, ठीक है ना। ये चीज़ आप देख लो। जब तक एंड से अगर कंपेयर करोगे आप, एंड को लॉजिकल के रूप में यूज करोगे, logical operator के रूप में, तो दोनों वैल्यू ट्रू होना चाहिए ए एंड बी का, तब उसका आउटपुट ट्रू आएगा, ठीक है ना। अब और का देखो, और ऑपरेटर ट्रुथ टेबल में ट्रू कब आएगा, तो दोनों में से कोई भी अगर ट्रू है तो हमेशा ट्रू आएगा उसका, और अगर दोनों फॉल्स है तो फॉल्स आ जाएगा। बस ये चीज़ आपको याद रखना है, मेनली इसमें इतना ही है। चलो इसे हम लोग एक एग्जांपल से देखते हैं, उसके बाद हम लोग अच्छे से इसे समझ लेंगे। तो चार्ट विंडो में चलता हूँ यहाँ पे। अब देखो, अभी जस्ट हमने बनाया था पिछले वीडियो में, ठीक है ना, कि यहाँ पे three black crow, इसे बनाने के लिए हमें बहुत लंबा चौड़ा प्लान करना पड़ा था ना इस तरह से। तो इसे थोड़ा सा सिंपल मोड में अब करते हैं, ठीक है ना। इन सभी को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। I hope आपको क्लियरली दिख रहा होगा। एक सेकेंड, इसे मैं थोड़ा जूम कर लूँ, एक्चुअली जूम करना भूल जाता हूँ मैं। ओके, अब देखो यहाँ पे इन सभी को मैं डिलीट कर देता हूँ। और is black crow, इसे डायरेक्ट हमारे पास एक फंक्शन है उससे चेक करेंगे। तो टी ए डॉट फॉलिंग, ये हमारे पास एक फंक्शन है, ठीक है ना। और इसे चाहिए क्या, कोई भी सीरीज चाहिए, कोई भी सोर्स, तो हमें देखना है क्लोज प्राइस पे। क्लोज हमारा कंटिन्यू अगर डाउन हो रहा है नहीं, कितने कैंडल के लिए, तो थ्री, यानी इन ए रो थ्री, लगातार थ्री टाइम्स अगर ये क्लोज डाउन हुआ है तो वो फॉलिंग बोला जाएगा, टी ए डॉट फॉलिंग, यानी हमारा three black crow हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसे थोड़ा सा एडवांस और बनाते हैं कि अगर मान लो मार्केट डाउन जा रहा है तो उस पर सेलिंग प्रेशर भी बढ़ना चाहिए ना, तो हम लोग वो भी चेक करेंगे। इज वॉल्यूम वॉल्यूम राइजिंग, यानी वॉल्यूम राइज हो रहा है नहीं, तो इसे हम, हमारे पास दूसरा है इसके विपरीत में टी ए डॉट राइजिंग, ठीक है। इसके लिए हम लोग क्या पास कर देंगे, वॉल्यूम को पास कर देंगे, और लगातार थ्री बार वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है या नहीं, अगर ये दोनों कंडीशन हमारा मैच होता है ना, तब जाकर के हम लोग उसे three black crow मानेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे is black crow सिर्फ चेक कर रहे हैं, ये तो चेक करेंगे ही, लेकिन इसके साथ में हम लोग logical operator लगाएंगे एंड, ठीक है, यानी ये भी ट्रू हो और दूसरा वैल्यू हम लोग चेक कर रहे हैं इज वॉल्यूम राइजिंग, यानी ये भी ट्रू हो, उसके बाद हमारा ये रिजल्ट आएगा ट्रू। अगर ये ट्रू हो, अभी जस्ट हमने देखा था, ठीक, ठीक है ना, तो एंड ट्रू टेबल में देखे थे ना, उसके बाद देखिए अगर ये सही हो जाता है यानी ये ट्रू निकलता है तो हमें आएगा इसका कलर येलो, अन्यथा कुछ भी नहीं, ठीक है ना। अब इसे आप सेव करो और यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं अब आपको चार्ट विंडो, ओके देखो अब इस रेंज में इसे ऐड टू चार्ट करना पड़ेगा, थोड़ा सा एरर है इसमें, कंपाइलिंग एरर में वॉल्यूम, ओहो यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, वेट सेव। हम्म अब देखो यहाँ पे है ना, इस रेंज में इधर ब्लैक रो एक भी कंफर्म नहीं है हमारा। फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम में थोड़ा लॉन्गर टाइम फ्रेम लेता हूँ। देखो अब यहाँ पे वॉल्यूम राइज, यहाँ पे three black crow कंफर्म हो गया, वॉल्यूम देख रहे हो कंटिन्यूसली राइज कर रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह देखो अब यहाँ पे ये हमारा पूरा आइडेंटिकल एकदम बहुत ही ज़बरदस्त कैंडल पैटर्न बना है ये three black crow के लिए, ठीक है ना। यानी डाउन हो रहा है तो भैया वॉल्यूम भी इंक्रीज होना चाहिए ना उस पर। देखो अधिकांश जगह आपको देखने को ये मिल जाएगा। देखो यहाँ पर भी three black crow in a row three down हुआ और वॉल्यूम भी इंक्रीज किया। तो इसमें हम लोग logical operator का सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल देखें यहाँ पे, ठीक है ना। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर किसी भी तरह का आपको डाउट है तो आप कमेंट करिए, मैं उसके लिए निश्चित रूप से आपको रिप्लाई करूंगा। I hope video आपको पसंद आया है, इसे लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।